इस समय मेरे साथ मौजूद हैं शिवसेना के वरिष्ठ नेता व उत्तर पश्चिम जिला के साथ साथ गजानन कीर्तिकर। इनके साथ कुछ मुद्दों पर बात करते हैं। Gajanan Kirtikar जी, ये बताइए कि आगामी चुनाव को लेकर लोकसभा और विधानसभा के शिवसेना की क्या तैयारी है?
तैयारी तो चालू है जोश में सब जगह। हम समझते कि आगामी जो चुनाव रहेगी उस चुनाव में चौदह का जो लहर था ये नरेंद्र मोदी जी का, वो नहीं रहेगा। चार बरस बीते हैं, साढ़े चार बरस हो गए, जो चुनाव जुमले जो दिए गए देशवासियों को, जो आश्वासन दिया गया, उसकी पूर्ति नहीं हो गई। नोटबंदी से आर्थिक हमारा सिस्टम सब बिगड़ गया। जीएसटी से मुनाफा बढ़ा सरकार का, सरकार को नवानवे लाख करोड़ रुपया मिला एक बरस में, सबसे ज़्यादा। लेकिन व्यापारी का मुनाफा कम हो गया और कंज्यूमर का भाव बढ़ गया, यानी भाव कम करने वाले, बेरोजगारी हटाने वाले और सुबत्ता लाने वाले जो आश्वासन थे, उसके वजह से ये अभी लहर नहीं रहेगी। उस हिसाब से जोरदार तैयारी है। हम हमारे अकेले बलबूते पर इस चुनाव लड़ेंगे आने वाले दिन में।
नहीं, विपक्ष के साथ मतलब शिवसेना को ऐसा लगता है कि जीएसटी से लोगों को नुकसान हुआ है क्या?
हाँ, जरूर हुआ है, मैं बोला ना अभी।
तो आगामी चुनाव को लेकर क्या मुद्दों लेकर के शिवसेना जो है पब्लिक जनता के बीच जाएगी?
यही लड़ेंगे। राष्ट्र, देश, हमारे जो प्रदेश का जो कार्यकाल चल रहा है उसके भी समाधानकारक कोई स्थिति नहीं है। देश का तो छोड़ो महाराष्ट्र की बात, सारे देश में तो बहुत लोग परेशान हैं। लोग ये जो ये नहीं रहेगा उनका, उनकी लहर नहीं रहेगी, और लहर के बिना चुनाव लड़ने में मज़ा आता है।
नहीं, हिंदुत्व मुद्दे पे शिवसेना का क्या विचार है?
हिंदुत्व तो हम पहले से ही है। हिंदुत्व ये मुद्दा लेके हम लोग चुनाव कभी लड़ते नहीं है, लेकिन प्योर हिंदुत्ववादी संगठन ऐसी पहचान है हमारी, उस हिसाब से हमारा काम भी चालू।
ये अभी बीच में पोस्टर वार हुआ था उस जिसमें लिखा गया था कि उद्धव साहब ठाकरे अयोध्या और काशी जाने वाले, उस पर आप क्या क्या कहना है आपका?
जरूर जाएंगे ना।
नहीं, ये चुनाव के पहले या चुनाव के पहले तक जाएंगे?
पहले जाएंगे।
तो पूरे देश में शिवसेना अपनी एक उम्मीदवार उतारेगी?
देश में?
पूरे देश में शिवसेना अपना उम्मीदवार उतारेगी?
नहीं, देश में शायद नहीं होगा, कई राज्य रहेंगे। अभी यूपी तो हो गया, गुजरात हो गया, गोवा हो गया, कर्नाटक हो गया, अभी बच गया आने वाले चुनाव मध्य प्रदेश, राजस्थान और उत्तराखंड, मिजोरम।
हम्म, हम्म, हम्म।
उसमें तो समझो कि शायद हम एमपी में, मध्य प्रदेश में चुनाव लड़ेंगे शिवसेना।
ओके, तो क्या लगता है कितने सीटें जीत कर आएगी शिवसेना मध्य प्रदेश में?
ये शुरुआत रहेगी।
नहीं, एक दो सीटें कुछ तो होगा कि आपका एक टारगेट तो होगा, शुरुआत हो सकती है वहाँ पे।
ज़रूर ज़रूर होगा, टारगेट पूरा हो जाएगा, हम ज़रूर हो सकती है।
अच्छा, मुझे ये बताइए कि मुंबई में मेट्रो, मेट्रो का पूरा सरकार ने जाल फैला रखा है, अगर मेट्रो थ्री अगर पूरा होता तो उसमें किसका श्रेय जाएगा, शिवसेना का या भाजपा का?
हम्म। ये सरकार का, सरकार में हम हैं।
नहीं नहीं, उसमें श्रेय लेने की पूरी जो है साजिश चल रही है सरकार की।
श्रेयस तो क्या छोटे छोटे बातें में भी ये श्रेयस छोड़ते नहीं है,
तो आगामी, आगामी जो है विधानसभा चुनाव को लेकर महाराष्ट्र में शिवसेना अपने दम पे सरकार बना सकती है?
बना सकती है, हमारे दम पे ही बना सकती है। हम लोग तय किया अपने बलबूते पर हम लोग चुनाव लड़ेंगे। आगामी मुख्यमंत्री शिवसेना का रहेगा, सरकार शिवसेना का रहेगा। प्राइम मिनिस्टर भले नरेंद्र वापिस उधर आने दो, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता है।
अच्छा, उत्तर पश्चिम जिला से आप सांसद हैं और शिवसेना के वरिष्ठ नेता हैं जो है, उसमें से उत्तर पश्चिम वालों के लिए आप क्या संदेश देना चाहो, आपने ऐसा क्या कुछ खास काम किया जो लोगों को दिल में या लोगों को मालूम पड़ना चाहिए?
देखिए, छोटे मोटे तो काम मैं बता नहीं सकता हूँ, लेकिन मेरे पचास टक्के मतदाता जो रेल के यात्री है, रेल में सेंट्रल गवर्नमेंट का वास्ता रहता है, तो उस हिसाब से रेल का जो कारोबार चलता है, वहाँ की जो सुविधा चालू है, जो सुरक्षितता चाहिए, उसके बारे में काफ़ी काम किया मैंने। और उसके सिवा ये जो पोस्टल सर्विस जो है वो ज़्यादा बजट भी नहीं होता है पोस्टल के लिए। चार पांच जगह नया पोस्ट ऑफिस खोलने का काम, उसका मंजूरी मुझे मिल गया। और
अगर अब रेल की बात करते हैं तो राम मंदिर जो, जो स्टेशन है उसको लेकर बहुत सियासत छिड़ी थी। भाजपा बोल रही थी मैंने राम मंदिर का नाम मैंने दिलवाया है, शिवसेना बोल रही थी, उस पर आपका क्या कहना है?
देखो, भाजपा तो राम मंदिर बना नहीं सकती है, लेकिन मुंबई शहर में वेस्टर्न सबब में एक हमारा भगवान का नाम इस रेलवे स्टेशन को चाहिए, ओशिवरा रेलवे स्टेशन को, जिस जगह 200 बरस पुराना राम मंदिर था, उसका जिक्र मैंने किया। मैंने मांग किया, सुरेश प्रभु रेल मंत्री थे, बोले कि मेरे अधिकार क्षेत्र में नहीं है, ये गृह मंत्री के अधिकार क्षेत्र में है। तो राज राजनाथ सिंह से मैंने खत लिख के बैठक लेके बात की, तो बोले कि आप वहाँ का प्रस्ताव लेके आओ, लोकल सेल्फ गवर्नमेंट का, स्टेट गवर्नमेंट का। वो मैं छः महीने के भीतर वो लेके गया। उसके बाद ये राम मंदिर नाम मिल गया। खाली एक खत लिखने से राम मंदिर होता नहीं है, उसके लिए भारी सम, ये कष्ट उठाने पड़ते हैं, फॉलोअप करना पड़ता है। जो मैंने किया राम मंदिर, ये मुद्दा ही मैंने उठाया, खाली मुद्दा नहीं उठाया, लेकिन उसके लिए जो टेक्निकल और तांत्रिक जितने आ, ये थे कागजात, वो सब जमा करके केंद्र शासन को मैं सुपुर्द करके ये राम मंदिर का नाम मिल गया।
बात अगर केंद्र सरकार की, मोदी सरकार की आती है तो सरकार ने करीब चार साल पूरे कर लिए हैं। अगर आपको मोदी सरकार को नंबर देना हो तो कितना नंबर देंगे आप?
वो मैं नहीं बता सकता हूँ,
देवेंद्र फडणवीस सरकार को?
वो भी नहीं बता सकता हूँ।
अच्छा, मेरा एक महत्वपूर्ण सवाल है, जो जिस सपने को स्वर्गीय बाला साहब ठाकरे ने सोचा था या सारे को झोपड़पट्टी मुक्त करने के लिए, उस पर आपका क्या कहना, कहाँ तक ये पहुँचा हुआ है, उस पर जरा
हम्म, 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 हम्म। देखिए, ये 40 लाख झोपड़पट्टी वासियों को पर्यायी जगह देनी है और आज अगर हम लोग हिसाब निकालेंगे 3-4 लाख तक गए, 40 लाख तो कुछ पीछे है बहुत।
हम्म,
तो हम लोग अभी आगे बढ़ने से, क्योंकि एस आर में बहुत कठिनाई आती है, वहाँ ऑब्स्ट्रक्शन बहुत है, बिल्डर लोग फंसाते, ऑफिसर लोग अपना वादा निभाते नहीं है, और झोपड़पट्टी वाले में दो दो तीन तीन बिल्डर घुस के वहाँ गुटबाजी चलती है, इसलिए आगे बढ़ा नहीं है।
हम्म,
और हम लोग चाहते हैं कि 40 लाख का जो आश्वासन बाला साहब ने दिया, यानी मुंबई शहर की कुल मिला के आबादी झोपड़पट्टी वासियों की 40 लाख की थी, उसमें से 2-3 लाख तक ही हम लोग चले गए।
हम्म। नहीं, उसमें बड़े घोटाले होते हैं, उसको लेकर शिवसेना कभी कोई कदम नहीं उठाती। कड़क आपकी सरकार है, मिली जुली सरकार है यहाँ पे, तो कोई अधिकारी के खिलाफ कार्रवाई नहीं की जाती, उसको लेकर आप क्या कदम उठाने वाले हैं आने वाले समय में, इस पर ज़रा कुछ आप बता सकते हैं?
हम लोग देखो एस आर ए की एक एक समझो समस्या हमारे सामने आती है, मेरे पास सबको बुलाता है, एस आर ए को अफसर जो उसको बुलाता हूँ, सी ओ जो कपूर साहब है, दीपक कपूर साहब, उसके साथ बातचीत होती है और यह सटाने का काम हम लोग करते हैं।
ओके, आगे फ्यूचर में, भविष्य में अमोल कीर्तिकर को राजनीतिक करियर के बारे में क्या कह सकते हैं आप?
देखो, हमने पेश किया हमारी डिज़ायर, हमारी इच्छा कि गोरेगांव जो विधानसभा क्षेत्र है, जहाँ से सुभाष देसाई लड़ते थे, अभी ये एम एल सी है, मंत्री है, और शायद वापस अगर समझो ये चुनाव नहीं लड़ेंगे तो ये वैकेंसी के लिए अमोल ने उद्धव जी से अपनी इच्छा पेश की है।
ओके, जब आप सुभाष देसाई मंत्री जी का नाम लेते हैं तो कई कई बार ऐसा होता है कि कभी-कभी शिवसेना के मंत्री और जो है आरोप लगाते हैं कि इस सरकार में हमारे काम होते नहीं हैं, तो ऐसा क्या सेंट्रल में भी है, इस केंद्र में कि सांसदों को काम नहीं होता है, इस पर ज़रा बता सकते हैं?
अभी देखो, हम लोग तो है एनडीए के, हम लोग अपने आप को समझते हैं कि हम सरकार पक्ष, हम कितना अंश सरकार में है मुझे मालूम नहीं, मैं तो खुद एमपी हूँ। और काम समझो कि हमारी सार्वजनिक जीवन को बदलाव करने के लिए, जैसे कि वर्सोवा जेटी है, वहाँ ड्रेजिंग का काम करना है, 40 करोड़ की ज़रूरत है, 38 करोड़ की, वो मैंने मांग किया, वो मेरा मांग पूरा हो गया। ऐसा कि वैयक्तिक स्तर के ऊपर धंधे पानी करने वाले अगर कोई बोलेंगे कि हमारा काम होता नहीं, ऐसा हम लोग नहीं बोलेंगे। सरकार के द्वारा अभी देखो कि मैंने पोस्ट की बात की है, हमारे गोरेगांव वेस्ट के मोतीलाल नगर का एक बड़ी बिल्डिंग गिर गई पोस्ट की, यानी उसके लिए सात करोड़ की मांग मैंने की, वो मुझे मिल गई। हमारे जोगेश्वरी ईस्ट में वहाँ पोस्ट एस आर के माध्यम से हो रहा है, वो मैंने मांग की, वो मेरी हो गई। रेलवे के बहुत सारे हमारे जो आ, कोई नाजुक ऐसी मांग है, जैसे कि एक्सलेटर बिठाओ और जो प्लेटफॉर्म की ऊंचाई बढ़ाओ, हमारे रेलवे स्टेशन में प्याऊ का आयोजन करो, ये सब मांग मेरी होती।
इस समय महाराष्ट्र में सियासी दौर चला है राम भाजपा विधायक राम कदम के बयान को लेकर के, उस पर आप क्या कहेंगे? क्या वो ठीक था जो उन्होंने बयान दिया या गलत था?
वो गलत ही था।
तो उनको बीजेपी उनके खिलाफ कार्रवाई करना चाहिए या उनको पार्टी से निकलना चाहिए?
करना चाहिए, हम लोग मांग कर, करते हैं, नहीं तो बीजेपी की छवि खराब हो जाएगी, नहीं कार्रवाई करेंगे तो।
ओके।
चलो।
इस समय हमारे साथ में थे शिवसेना के वरिष्ठ नेता व सांसद जो है Gajanan Kirtikar जी। उन्होंने बड़े बेबाकी से अपने जवाब दिए, लेकिन एक बड़ा उन्होंने खुलासा कि आगामी चुनाव जो है अलग लड़ेंगे। और सत कैमरामैन सदानंद शेट्टी के साथ जितेंद्र मिश्रा, in24 Mumbai.